हेलो दोस्तों, मेरा नाम है स्नेहाशीष पाढ़ी। आपको इस वीडियो लेक्चर में स्वागत करता हूँ mission Iceland with integrity की तरफ से। इस वीडियो लेक्चर में खास करके the national day of China which is going to celebrated on tenth of October 2021, ठीक है। तो इसके बारे में हम डिस्कस करने से पहले हम, हम ये भी डिस्कस कर लेंगे कि प्रेजेंट सिचुएशन ऑफ ताइवान क्या है, क्या वो चाइना के अंतर्गत आता है या फिर नहीं आता है, क्या वो इंडिपेंडेंट स्टेट या फिर इंडिपेंडेंट कंट्री माना जाता है या फिर नहीं माना जाता है, वो सभी को एक क्वेश्चन मार्क रह गया, ठीक है। जब हम, आ, जो कि करंटली तालिबान उसके बाद अफ़गानिस्तान के बारे में, आ, डिस्कस किया करते थे या फिर रिपब्लिक ऑफ अफ़गानिस्तान एंड, आ, जो ने, आ, न्यूली फॉर्म्ड ताइवान के बीच में जो स्ट्रगल हुआ था वो क्या है, डेमोक्रेटिक का एक अपोजिट के रूप में हुआ था। Means they haven't followed any democratic alliance, they haven't followed any constitutional environments, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं फॉलो करके, एनवायरनमेंट्स, एनवायरनमेंट्स एंड आर्टिकल्स को नहीं फॉलो करके वो फोर्सफुली एक्वायर किए थे किसको, अफगानिस्तान या फिर रिपब्लिक ऑफ अफगानिस्तान को। तो उसी प्रकार जो कि, आ, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना जो कि पीआरसी जो है, यूजुअली वो भी एक्यूपाई करेगा क्या रिपब्लिक ऑफ चाइना को विथ फोर्सफुली, ठीक है। अपना मिलिट्री का फोर्स दिखाकर, अपना जो, अ, सैनिक डिफेंस का फोर्स दिखाकर वो फिर से वो ताइवान को अपना अंडर में लाया गया या फिर नहीं लाया गया, वो सभी को करंटली वो चल रहा है। जैसे कि फाइटर जेट जो कि भेजे थे, तो फाइटर जेट जब भेजे, भे-, भेजे थे चाइना के लोग, आ, ताइवान को अटैक करने में या फिर ताइवान का एक एयर स्पेस में घूमते थे, वो ताइवान भी उसी प्रकार रिएक्ट, रिएक्शन उनके ऊपर दिया। लेकिन उनका मिलिट्री फोर्स और इनका मिलिट्री फोर्स बहुत ही कम है या फिर लेस है, ठीक है, ताइवान के अंतर्गत, ठीक है। तो इसीलिए क्या हुआ, ए यू के यू एस जो कि Australia, U K and U S का Indo Pacific region might be helpful, ठीक है। ये भी हमको एक, अ, इंफॉर्मेशन या फिर करंट इंफॉर्मेशन के रूप में हमको यूजुअली मिलेगा, ठीक है। उसके बाद themes of the march towards the prosperity together, तो the main objective of giving in the editorial page, ठीक है, ये मेन ऑब्जेक्टिव क्या है यूजुअली इसमें देने के लिए, पहला है the relation between Taiwan and India, ठीक है, ताइवान एंड इंडिया के बीच में रिलेशनशिप क्या है। पहला है जब एक कंट्री बायलैटरल रिलेशनशिप करता है, एक कंट्री बायलैटरल रिलेशनशिप करता है, उनका फर्स्ट मकसद क्या है, इकोनॉमी का जनरेशन करना, उसके बाद क्लाइमेट चेंज, उसके बाद डिफेंस फोर्स, ठीक है, पॉइंट नोट कर देना, ठीक है, डिफेंस फोर्स, एंड तीसरा है क्या है ये, अ, इंडस्ट्रियल सेटअप और primary secondary and tertiary activities का बहुत ही ज़्यादा मात्रा में इंपॉर्टेंस देना, ठीक है। तो ये भी हम जान लेते हैं कि पीपल, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना का यूजुअल प्रेसिडेंट क्या है, कौन है, प्रेसिडेंट थाई इंग विंग। तो Tsai Ing Wen is the, uh, presently, uh, undergoing president और presently president of, uh, the Republic of China और रिपब्लिक ऑफ ताइवान और Republic of China which is also known as Taiwan, ठीक है। तो पहला है सिंस October 2021, 10th October 2021, the wide known of double ten, double tenth day, or we can say that 110, which is been go-, going to celebrated in the, uh, uh, on the month of October. ठीक है, तो उस अक्टूबर में ही वो चाइना भी अक्वायर करने लगते हैं ताइवान को, वो एक न्यूज़ बन सकता है या फिर न्यूज़ बन चुका है। ठीक है, उसके बाद Republic of China Taiwan has encountered numerous difficulties and challenge intensively. So from since its in, since its inspection in 1912, so जब वो यूजुअली इंडिपेंडेंट बन सकता है या फिर इंडिपेंडेंट बन चुका है 1912 में, तो उस समय से अभी, अभी तक जो कि रिपब्लिक डे का सेलिब्रेशन यूजुअली हो रहा है, वो अभी तक बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्टीज फेस किया है डिफरेंट कंट्रीज़ के साथ, नॉट ओनली डिफरेंट कंट्रीज़, अपना खुद के पार्ट, नेबर कंट्रीज़ के साथ वो डिफ़िकल्टी का एक, uh, means they have faced lot of difficulties, immense difficulties I can say that. तो उसके बाद स्टैंडिंग स्ट्रॉन्ग इन डेमोक्रेसी, तो पहला है स्टैंडिंग स्ट्रॉन्ग ऑफ डेमोक्रेसी का मतलब यही है कि हर एक नागरिक का कैसे हम, uh, सैनिटाइजेशन करना, कैसे हम वैक्सीनेशन करना, कैसे वो एनवायरमेंटल चेंजेस का एक मेन हब बनाना, ठीक है। उसके बाद इकोनॉमी का फॉर्मेशन कैसे करना, ठीक है, जीडीपी का ग्रोथ कैसे करना, उसके बाद सिक्स कोर स्ट्रैटेजी को, स्ट्रैटेजी को कैसे अपनाना, ठीक है, तो वो सारा, अ, इनका स्टैंड स्ट्रॉन्ग इन डेमोक्रेसी का एक अंश है, ठीक है। Means the people who are staying in, uh, the Republic of China must and should have to cooperate the government. जब तक वो कॉपरेशन नहीं करेंगे तब तक कैसे होगा usually generation of different, uh, economical sources, ठीक है। उसके बाद paying it towards the globe, so global health. तो ग्लोबल हेल्थ जब हम यूजुअली डिस्कस करते हैं तब एक चीज़ का हम ध्यान में रखना चाहिए कि in the day of pandemic, on, on the days of pandemic, how they even have cooperated, how they even have cooperated to other countries, how they are been cooperated by other countries, bilateral relationship कैसे मेंटेन हुआ, ठीक है, उनका वैक्सीनेशन प्रोग्राम कैसे चल रहा है, उसके बाद सैनिटाइजेशन एंड मास्क का अवेलेबिलिटी कैसे हुआ है, ठीक है, उसके वो सारा किसमें किसके अंतर्गत होता है, usually the paying it towards the global health के अंतर्गत। उसके बाद Taiwan India and its bilateral relationship in the form of democracy and development. तो मैं आपको यही बताना चाहता हूँ, 2001 में यूएसडी 1.19 बिलियन डॉलर्स था, जो कि यूएसडी one four point eight zero billion dollars का इन्वेस्टमेंट वो जो कि सिर्फ ताइवान से यूजुअली हमको आता है, ठीक है। So this is how the sectoral improvement has been done in India in compare with the Taiwan and India bilateral relationship. So main मकसद क्या है कि ये टोटल ऑफ 116 ताइवान मेजर कंपनीज, ठीक है, ताइवान का मेजर कंपनीज यूजुअली इंडिया में सिचुएटेड है, जो कि मेडिकल टेक्नोलॉजी, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन, उसके बाद steel, engineering, finance, construction, machinery, automobile components, ठीक है, वो सारा उस, उन, उन सभी के, आ, डिफरेंट उन सभी का सेक्टर में यूजुअली कंपनी का एस्टैब्लिशमेंट हुआ था, किसके अंतर्गत या फिर किसके द्वारा, रिपब्लिक ऑफ चाइना जो कि ताइवान के द्वारा। उसके बाद more than two three nine students are already been engaged in Taiwan till 2020 for their higher education. ठीक है, for science and technology the cooperation of Taiwan India cooperated in implementing for 94 joint research. ठीक है, 94 जॉइंट रिसर्च प्रोजेक्ट का भी उद्घाटन किया करते थे। उसके बाद पब्लिशिंग 160 स्पेशल पेपर्स सिंस 2007। ठीक है, तो industrial development, industrial architectural, economical growth, उसके बाद फाइनेंस, उसके बाद कंस्ट्रक्शन में अपना योगदान, उसके बाद डिफरेंट प्रोजेक्ट का सेंसेशन, कंपनी का एस्टैब्लिशमेंट और more than in more than trillions of more than billions of dollar का इन्वेस्टमेंट, वो सारा हमको यूजुअली ताइवान से आता है। That's the reason why we must and should have to keep bilateral relationship with Taiwan, and I hope the national day of nine, uh, national day of the Taiwan or we can the, the Republic of China will be enhancing the career and boosting the, uh, opportunities for generating job for young students as well as young generation kids. तो आशा करता हूँ कि आपको यूजुअली समझ आ गया होगा इस पेज का एनालिसिस। धन्यवाद।